ओम शी गनेशा आये नमार दराये दोस्तों आप सभी का मेरे चनल बतकता स्लोजर में स्वागत है दोस्तों आज की वीडियो में हम 2023 सबसे भागिशाली राश्यों की जानकारी देने वाले हैं जिनको बहुत ही शेष्ट संतान सुक के साथ साथ बहुत अधिक प्रबल योग बने हैं कि इनको पुत्र की प्राप्ति हो सकती है दोस्तों आज की वीडियो में हम महीनों की जानकारी दे रहे हैं कि कौन से महीने में आपका सबसे प्रबल योग बना हुआ है इस महीने में अगर आप चांस लेते हैं यानि अगर आप संतान की प्लाइनिंग कर रहे हैं तो बहुत अच्छा योग बना हुआ है, आपको निशिद ही मन वांची संतान सुक की प्रापती हो सकती है साथ ही आपको क्या उपाय करना चाहिए जिससे कि आपको बतलब निश्चित ही पुत्र की प्राप्ती हो दोस्तो ये जो हम आपको राशी फल बताने जा रहें देखे चंदर की राशी पर आधारित है और चंदर की राशी से ही अपना राशी फल अवश्य देखें दोस्तो उससे पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब निकर रखा तो सस्क्राइब जरू कर लें बगलने बेल आइकन को भी दबा दें जिससे मेरे आने वाली सभी लेटस वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुश सके दोस्तो दोजार तेईस में देखे शनी और गुरू का राशी परिवर्तन होने जा रहा है और ये बहुत ही महत्पुन ग्रह माने जाते हैं अगर इनकी दृष्टी आपके पंचम भाव में होती है तो निश्चित ही आपको मन वांचे संतांसुक के योग बनते हैं दोस्तो इन भागेशाली राशियों में सबसे पहली जो राशी है वो है मेश राशी मेश राशी में देखे देव गुरू ब्रस्पती फर्स्ट हाउस में रहेंगे शनी 11 हाउस में रहेंगे और दोनों की दृष्टी आपके पंचम भाव में रहेगी और आपको 21 अप्रेल से पूरे साल बहुत अच्छा संतान सुक का योग बना हुआ है अगर आप पुत्र की इच्छा रखते हैं तो सम दिन के साथ सम तिथी का प्रियोग अवश्य करें मेश राशी के जातोकों को निश्चित ही संतान सुक प्राप्त होगा दूसरी जो भागेशाली राशी है वो ह राप्ती हो सकती है दोसो तीसरी जो भागेशाली राशी है वो है सिंग राशी सिंग राशी के जातोकों को ले बहुत ही अगली जो भागिशाली राशी है वो है व्रिष्चिक राशी व्रिष्चिक राशी के जातों के लिए देखे 2022 से ही बहुत ही अच्छा और प्रबल संतान सुक्का योग बनावा है क्योंकि देव गुरु ब्रस्पति आपके पंचम भाव में है और 2023 में देखे जनवरी फरव भागिशाली राशी है वो है धनुराशी धनुराशी के जातों के लिए भी बहुत ही प्रबल संतान सुक्का योग बनावा है क्योंकि देव गुरु ब्रस्पति आपके पंचम भाव में है आपका पंचम भाव बहुत ही मजबूत है और आपको 21 अप्रैल से पूरे साल बह दोस्तों अगली और आखरी भागिशाली राशी है वो है कुम्भ राशी कुम्भ राशी के जातकों लिए भी बहुत अच्छा संतान सुक का योग बना हुआ है लेकिन आपका योग प्रबल नहीं है तो इस वीडियो में हम जो आपको पाय बता रहें उनको अवश्य करें निश्षिद ही आपको मन वांचे संतान सुक के योग बनेंगे दोस्तों ये भागिशाली राशियां ऐसी है जिनको 2023 में निश्षिद ही यानि 100% संतान सुक मिलेगा और बहुत अधिक चांसिस भी है कि आपको पुतर की प्राप्ती हो सकती है दोस्तों ये हमने आपको इसीव करते हैं तो निश्षिद ही आपको संतान सुक प्राप्त होगा अगर आप देखे पुतर की इच्छा रखते हैं तो इन उपायों को भी अवश्य करें सबसे पहला उपाय है दोस्तों देव गुरु ब्रस्पती के बीज मंत्र का ओम ग्राम ग्रीम सा गुरुवे नम का 108 बार नित्यप्रती जाप करें नहीं तो गुरुवार के दिन तो अवश्य ही करें दूसरा उपाय है दोस्तों संतान गुपाल मंत्र का आपको नित्यप्रती 108 बार जाप करना है देव की सुत गोविंदा वासुदेव जगत पते देही मेतरेयम कृष्णा तो आहम शरनम गता दोस्तों इसके अलावा भी अगर आप वरस्वतिवार के दिन मतलब वरत करते हैं यानि केले की पूजा करते हैं वरत करते हैं तो निश्चित ही आपकी वंश की व्रिद्धी होती है आपको निश्चित ही पुत्र की प्राप्ति अवश्य ही होगी दोस्तों इन तीन उ शी गने शाय नमा